अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताती हूँ कैसे आप काली मिर्चों से कर सकते हैं अपने मोहब्बत को अपने प्यार में पागल। जी हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आपकी मोहब्बत आपके कदमों में पड़ी रहे और जब तक आप ना चाहें तब तक वो आपके कदमों को छोड़ कर ना जाए, तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा अमल जिसे करके आप अपनी मोहब्बत को अपने कदमों में हमेशा पाएंगे। जी हाँ, तो आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, सब्सक्राइब करना है और उसके अलावा हमारे वीडियो को लाइक कर लेना है। लाइक करते ही आपको इस बात की इजाज़त मिल जाएगी कि आप इस इस अमल को कर सकते हैं, इस अमल को पढ़ सकते हैं अपनी मोहब्बत को पास लाने के लिए। आपकी मोहब्बत आपकी ज़िंदगी में हमेशा के लिए आ जाएगी, जब तक आप नहीं चाहेंगे तब तक आपकी ज़िंदगी से नहीं जाएगी वो। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि ये आपकी शौहर, आपकी बीवी या फिर आपके ऐसे व्यक्ति के लिए होना चाहिए जो आपकी ज़िंदगी में कानूनी तौर पर है। जो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप इसे किसी गलत मंसूबे के साथ कर रहे हैं, गलत वजह से कर रहे हैं। तो आपको सबसे पहले जो आपकी वजह है इसको करने की वो बिल्कुल साफ होनी चाहिए। आपकी ज़िंदगी में जो आपकी मोहब्बत है वो हमेशा रहे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने इस अमल का इस्तेमाल किया किसी का इस्तेमाल करने के लिए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको, क्योंकि तब ये अमल आपके लिए ख़तरा भी बन सकता है, आपके लिए किसी तरह की परेशानी भी पैदा कर सकता है। तो सबसे पहले आपको अपना मंसूबा जो है, अपनी वजह जो है बिल्कुल साफ रखनी है। उसके अलावा अब आपको ये काली मिर्चें ले लेनी है और आपको एक और चीज़ लेनी है, वो ये है कि आपको एक गिलास में पानी लेना है। सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये मैंने यहाँ पे काली मिर्चें ली हैं, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर टोटल जो मिर्चें ली हैं वो ग्यारह काली मिर्चें ली हैं। ग्यारह काली मिर्चें आपको इस तरह से लेनी है, हाथ में रखनी है अपने, और उसके बाद आपको इसके ऊपर सूरत इखलास पढ़ना है। सूरत इखलास पढ़ने के बाद आपको इसे रख देना है इस तरह से। अब आपको एक गिलास में पानी लेना है और उसके बाद आपको ये सारी काली मिर्चें उस पानी के अंदर डाल देनी है। उसके बाद याद रखना है वो जो पानी आप ले रहे हैं वो साधारण पानी, सादा पानी नहीं होगा, वो आबे जमजम का पानी आपको लेना है। इतना पानी आप ले लीजिए। उसके बाद उसमें आपको एक काली मिर्चें डाल देनी है। काली मिर्चें उसमें जब आप डालेंगे तो सारी काली मिर्चें जो हैं वो पानी के अंदर नीचे तक चली जाएंगी। अगर कोई ऊपर तैरती हुई आपको नजर आती है तो आप उसे निकाल के फेंक देंगे। बाकी की जितनी भी काली मिर्चें हैं जो पानी के अंदर नीचे चली जाएंगी। अब आपको अगला स्टेप क्या करना है, आपको सारी काली मिर्चें उस पानी में से बाहर निकालनी है और उसके बाद सूरत इखलास आपको एक बार और पढ़ना है। तो एक एक काली मिर्च हाथ में लेती जाना है आपको और उसके बाद सूरत इखलास पढ़ते जाना है उनके ऊपर, और उसके बाद आपको काली मिर्चें अपने हाथ में रख लेनी है।
अब आपको इन काली मिर्चों को फेंकना नहीं है, आपको बस क्या करना है, आपको आग जलानी है और उसके बाद उसमें आपको एक एक काली मिर्च फेंकना है। जी हाँ, ये अमल करने का सबसे आसान तरीका यह आपको याद रखना है कि जो चंद्रमा की जो तारीख होती है सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, उस दिन आपको ये अमल करना है। उनमें से कोई भी एक तारीख पर आप ये अमल कर सकते हैं और आपको इसका तुरंत असर देखने को मिलेगा। बहुत सारे मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई बहन हैं जिन्होंने इस अमल को आजमाया और उन्हें इसका फ़ायदा भी मिला। उनके जीवन की जो मोहब्बत है वो उनके जीवन में परमानेंट आ गई। तो आप भी इसे कीजिए और अगर आपकी कोई और समस्या आती है तो आप हमारे नंबर पर कॉल करके हमसे समाधान ले सकते हैं। तो भाइयों और बहनों, आज आपने हमारा वीडियो देखा, अगर आपको कोई और समस्या आ रही है तो आप हमें बताइए। बाकी आपने वीडियो देखा उसके लिए आपका शुक्रिया। शब्बा खैर दोस्तों।